Ram Ram Bhai, कैसे हो आप सभी लोग। जैसा कि आपको पता है कि मैंने इस चैनल पे option trading basic से लेके एडवांस तक फ्री में स्टार्ट की है, जहां पे मैं आपको बेसिक से लेके एडवांस तक आपको option trading सिखाऊंगा, जिसका पार्ट वन आ चुका है। जिस भाई ने पार्ट वन नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हो। और जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा है वो एक बार देख लीजिए। ये वीडियो पार्ट टू होने वाला है। इसके अंदर मैं आपको Call Put के बारे में बताऊंगा और उसके साथ में ही आपको ITM, ATM और otm के बारे में बताऊंगा। ITM, ATM और otm बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है option trading के लिए, तो इसको सीखना बहुत जरूरी है। अगर आप option trading से पैसा कमाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको option trading को सीखना पड़ेगा। अगर आपने बिना सीखे option trading की तो वहां पे आप अपना सारा पैसा लॉस कर दोगे। तो भाई पहले आप option trading को सीखो, उसके बाद में ही आप ट्रेड करो। मैं इस चैनल पे आपको पहले थ्योरी बताऊंगा, फिर मैं साथ में प्रैक्टिकल बताऊंगा और उसके साथ में आपको लाइव मार्केट में डेमो करके भी दिखाऊंगा, जिसमें आप थ्योरेटिकल भी आपको नॉलेज हो जाएगा, प्रैक्टिकल भी नॉलेज हो जाएगा। और जब मैं आपको लाइव मार्केट में लाइव करके बताऊंगा, तब मैं आपको जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा और कैसे करना होता है, क्या करना होता है। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। Ram Ram Bhai, तो अभी हम आ गए हैं अपने पेपर सीट पे, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगा एक Call और Put का, और उसके बाद में मैं बताऊंगा आपको ITM, ठीक है, ATM और otm के बारे में, ठीक है। option trading में ये बहुत ज़रूरी है सीखना कि ITM क्या है, otm क्या है और ATM क्या है, ठीक है। तो पहले मैं आपको Call Put का बताता हूँ। उस उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि कल जो मैंने आपको ये बताया था कि अगर nifty जो इक्कीस छः सौ पंचानवे पे चल रही है, ठीक है, तो वो कहाँ से आई है, ये कहाँ से आई है, वो इक्कीस पाँच सौ पचास से छः सौ पे आई, फिर छः सौ से छः सौ पंचानवे पे आई, और अब आगे ये इक्कीस सात सौ पचास पे जाएगी और फिर ये इक्कीस आठ सौ पे जाएगी, ठीक है। मतलब कि ये यहाँ से आई है, मतलब कि बढ़ रही है, ठीक है। और जब घटेगी तो कैसे घटेगी, ये इक्कीस आठ सौ से सात सौ जाएगी, फिर अभी जैसे मान लो इक्कीस छः सौ पंचानवे पे है तो यहाँ से ये इक्कीस छः सौ जाएगी, फिर पाँच सौ पचास जाएगी, मतलब कि कम हो रहा है, तो मतलब ये ऐसे जाएगी। तो मतलब पुट ऐसे, पुट जब मतलब मार्केट जब पुट में आता है तो ऐसे ऐसे जाता है, और जब Call में आता है, जब बढ़ता है तब ये ऐसे जाता है, ठीक है।
समझ गए? तो अभी देखो, जब भी आप trending करोगे, ठीक है, तो उसमें क्या रहेगा कि trending करोगे जब आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपको कौन सा स्ट्राइक प्राइस लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे ये रखा, ये nifty, मैंने यहाँ पे nifty पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में ये नीचे ऑप्शन चेन है, इस ऑप्शन चेन के ऊपर मैंने क्लिक किया, ठीक है। क्लिक करने के बाद में देखो अभी क्या चल रहा है, अभी nifty जो है वो इक्कीस आठ सौ तिहत्तर पे चल रही है, ठीक है। तो ये पहले इक्कीस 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 सात सौ पे थी, फिर इक्कीस सात सौ पचास पे थी, फिर इक्कीस आठ सौ पे आई, फिर इक्कीस आठ सौ पचास पे आई। अब ये ऐसे आगे बढ़ेगी और जब मार्केट गिरेगा तो अभी इक्कीस आठ सौ तिहत्तर पे चल रही है तो इक्कीस आठ सौ पचास पे जाएगी, फिर इक्कीस आठ सौ पे जाएगी, फिर इक्कीस सात सौ पचास पे जाएगी, ऐसा करके मार्केट गिरेगी। तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, कल थोड़ा वीडियो में क्वालिटी सही नहीं आई थी क्योंकि ये ऑटो ऑटो फोकस कर रहा था मोबाइल, आज इसको थोड़ा ठीक किया है। देखो ये यहाँ पे लिखा है, देखो ये Call Call यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ये पुट लिखा हुआ है, यहाँ पे इसकी स्ट्राइक प्राइस लिखी हुई है, ठीक है। तो अब जब आप ट्रेड करोगे, ठीक है, तो आप इसमें से कौन सा ऑप्शन लोगे, ये लोगे, ये लोगे, ये लोगे, क्योंकि कौन सा ऑप्शन लोगे ये आपको कैसे मालूम चलेगा। तो उसके तो उसको समझने के लिए आपको I T M, O T M और atm समझना बहुत जरूरी है। तो पहले मैं आपको इसकी थ्योरी बताता हूँ, फिर मैं आपको इसको प्रैक्टिकल भी बता दूंगा, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ये जो Call Put का काफी लोगों का कमेंट आया था। जैसे देखो अभी ये जो है nifty इक्कीस आठ सौ पचास, अगर मैं इसका लेता हूँ, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे नीचे ये बाय का ऑप्शन है, यहाँ पे मैंने बाय पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में ये पूछ रहा है कि नंबर ऑफ लॉट, अभी ये एक सौ अठासी पे चल रहा है, ठीक है, और एक सौ अठासी पे चल रहा है। मैंने यहाँ पे एक लॉट डाला, तो एक लॉट लेने में मुझे कितना रुपया लग रहा है, नौ हजार तीन सौ पचहत्तर। ये क्यों लग रहा है? क्योंकि nifty की एक्सपायरी कल थी, ठीक है, अब अगली एक्सपायरी आठ तारीख को है। तो अब क्या होगा कि जैसे ही एक्सपायरी के अगले दिन इसके प्रीमियम बहुत ज्यादा हाई रेट के होते हैं, और जैसे जैसे ये दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख जाएगी तो इनके प्रीमियम की रेट है वो कम हो जाएगी। अभी यहाँ पे नौ हजार पाँच सौ कुछ दिख रहा है, तो उस अभी कल यहाँ पे सात सौ दिखेगा, फिर सात हजार दिखेगा, फिर जैसे जैसे आठ तारीख आएगी ना तो ये पचास रुपए का, साठ रुपए का भी हो जाता है, ठीक है। तो अभी बहुत लोग पूछ रहे हैं कि भाई इसमें लेने में चार्जेस कितना लगता है। तो देखो यहाँ पे जो चार्जेस लिखा हुआ है ना, यहाँ पे आप क्लिक करोगे ना ये देखो, तो यहाँ पे लिख रहा है कि आपका जो ऑप्शन है वो नौ हज़ार छः सौ तीस नौ हज़ार छः सौ बीस में आएगा। एंजल ब्रोकरेज आपसे बीस रुपये लेगा, एक्सटर्नल चार्जेज आपसे पाँच रुपये लेगा और फिर जो टैक्स कटेगा वो आपका चार रुपये कटेगा। टोटल जो है वो उनतीस रुपये का आपको टैक्स कटेगा, ठीक है, जो चा, जिसे चार्जेस कहते हैं। वैसे ही मैं आपको एक बैंक nifty में दिखाता हूँ। बैंक nifty के प्रीमियम सस्ते आते हैं, ठीक है। देखो जैसे ये मैं यहाँ से बैंक nifty में जाता हूँ, ये बैंक nifty है, बैंक nifty में मैंने क्लिक किया, मैं इसके ऑप्शन चेन में गया। ऑप्शन चेन में जाने के बाद देखो जैसे अभी अगर मैं ये ऑप्शन लेता हूँ तो ये ऑप्शन लिया, यहाँ पे मैंने बाई पे क्लिक किया तो देखो यहाँ पे पूछ रहा है नंबर ऑफ लॉट। अगर मैं एक लॉट लेता हूँ तो मुझे यहाँ पे छः हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये लग रहे हैं, ठीक है, एक लॉट में। अब बैंक nifty की एक्सपायरी क्या परसों थी, तो कल इसकी रेट ज़्यादा थी सात हज़ार आठ हज़ार के आसपास, आज इसकी छः हज़ार के आसपास है, कल इसकी चार हज़ार पाँच हज़ार के आसपास हो जाएगी। और ठीक है, और अभी इसकी एक्सपायरी कब है, सात फरवरी को इसकी एक्सपायरी है, ठीक है। तो अपन कोई भी ऑप्शन को क्या है, एक हफ्ते के लिए उसको होल्ड कर सकते हैं और अगर एक हफ्ते तक अगर अपन सेल नहीं करते तो फिर वो लास्ट में जीरो हो जाता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक बेसिक जानकारी दी थी। बहुत लोग कमेंट में पूछ रहे थे कि चार्जेस कितना लग रहे हैं, तो देखो इसमें भी कितना चार्जेस लग रहा है, वो आप चार्जेस के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो टोटल अपन को सत्ताईस रुपये का चार्जेस लग रहा है, ठीक है। तो इतना अपन को लेने के टाइम और देने के टाइम देना पड़ता है। अगर एक ट्रांजेक्शन अगर माने अगर आपने कोई ट्रेड लिया, ठीक है, Call बाई किया फिर उसको बेचा, तो उसमें आपको टोटल पचास से साठ रुपए के बीच में आपके चार्जेस लगते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लगते हैं, ठीक है। तो ये हो गया Call Put के बारे में। अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अपन Call कब लेंगे और पुट कब लेंगे। देखो ये मैंने इसके चार्ट के ऊपर क्लिक किया, चार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद में देखो जैसे ये मार्केट है, ठीक है, मुझे लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा तो मैं Call बाई करूंगा, और मुझे लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे आएगा तो मैं पुट बाई करूंगा। लेकिन ये इंडेक्स की बात है। अब देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ऑप्शन में क्या रहेगा। जैसे देखो छियालीस हजार दो सौ सोलह पे बैंक nifty चल रहा है, ठीक है, तो मैं छियालीस हजार तीन सौ की बात कर रहा हूँ, तो छियालीस हजार तीन सौ का Call ये है और छियालीस हजार तीन सौ का पुट ये है, ठीक है। इधर Call होता है, इधर पुट होता है। अब अगर मैं छियालीस, अब मुझे लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो मैंने मान लो छियालीस हजार तीन सौ का ऑप्शन लिया, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ठीक है, और इसका ये जो चार्ट है, चार्ट के ऊपर मैंने क्लिक किया, तो ये जो छियालीस तीन सौ का Call है, ठीक है, वो अभी चल रहा है। मान लो कि यहाँ पे है, मान लेते हैं यहाँ है चार सौ पचास, ठीक है, और मुझे लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा और ऊपर गया तो ये कितना हुआ यहाँ तक पाँच सौ, मतलब ये मुझे पचास पॉइंट का प्रॉफिट मिला, ठीक है। ये मैं आपको जस्ट एक उदाहरण दे रहा हूँ भाई, कोई भी कोई भी चीज़ लेने से पहले पूरा सीख लेना। अब छियालीस तीन सौ के Call की बात होगी। अब मुझे लग रहा है कि मार्केट गिरेगा, गिरेगा ना, तो यहाँ पे मैंने मान लो ये ऑप्शन लिया, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसके चार्ट में गया, ठीक है, मान लो मैंने इसको तीन सौ चालीस में लिया, ठीक है, और अब इसकी वैल्यू बढ़ेगी, वैल्यू बढ़ के मान लो यहाँ हो गई तीन सौ संतानवे हो गई, ठीक है। तो मतलब मुझे कितना लगभग पचास साठ के आसपास पॉइंट का मुझे जो है वो मुझे प्रॉफिट मिला। तो क्या होता है कि इंडेक्स जब बढ़ता है तो Call, तो ये जो ऑप्शन है इसका चार्ट बढ़ना चाहिए, और मार्केट जब गिरता है तो भी जो पुट के ऑप्शन है उस उसके चार्ट में वैल्यू बढ़नी चाहिए, ठीक है। आप ये मत समझना कि Call में वैल्यू बढ़ेगी तो मुझे पैसा मिलेगा और यहाँ पे पुट के अंदर जो चार्ट खोला था वो अगर डाउन हुआ तो आपको पैसा मिलेगा, तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, तो आपको लॉस होगा, ठीक है। मतलब कि इंडेक्स जब बढ़ेगा तो इसका जो ऑप्शन का चार्ट है वो बढ़ना चाहिए, और जब मार्केट गिरेगा तो इसके पुट ऑप्शन का जो चार्ट है उसके अंदर वैल्यू बढ़नी चाहिए, ठीक है, तो आपको प्रॉफिट होगा। अब मैं आपको ITM, OTM और atm क्या चीज होती है वो मैं आपको समझाता हूं, ठीक है। देखो जैसे मान लेते हैं अभी बैंक nifty चल रहा है छियालीस दो सौ के आसपास मान लेते हैं, ठीक है, और इधर Call है, इधर Call है और इधर पुट है, ठीक है। अब का अब क्या होगा, अब ये जो है छियालीस सौ से आया है, इससे पहले ये छियालीस हजार पे था, अब मुझे लगता है कि आगे ये छियालीस तीन सौ पे जाएगा, फिर छियालीस चार सौ पे जाएगा, ठीक है। अब मार्केट जब बढ़ता है, ठीक है, मार्केट जब ऐसा बढ़ता है तब ये छियालीस हजार दो सौ से छियालीस तीन सौ आएगी, छियालीस तीन सौ से छियालीस चार सौ जाएगी। लेकिन अगर अगर मार्केट नीचे आता है, ठीक है, तो ये छियालीस तीन सौ से दो सौ जाएगी, फिर छियालीस दो सौ से सौ जाएगी। अब देखो ITM का क्या मतलब होता है कि अभी जो मार्केट है वो छियालीस दो सौ पे चल रहा है, तो ये इसका atm है। देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ पहले, atm atm का मतलब होता है at the money, at the money, और ITM ITM का मतलब होता है in the money, in the money, और otm का मतलब होता है out of the मनी, समझ गए। ATM का मतलब at the money, I T M का मतलब इन the money, O T M का मतलब आउट ऑफ the money. अब देखो इसका मतलब कैसे है, जैसे अभी छियालीस दो सौ पे ये चल रहा है, ठीक है, तो ये कहां से आया है? ये छियालीस हजार से आया है, फिर छियालीस एक सौ पे आया है, अभी ये छियालीस दो सौ पे है, आगे छियालीस तीन सौ पे जाएगा। तो जहां चल रहा है ना वो होता है ATM, ठीक है, मतलब कि एट the money, जहां चल रहा है, ठीक है। और जहां से ये आया है उसको कहते हैं इन the money, ठीक है। ये जो है वो है इन the money, I T M, ठीक है, क्योंकि जहां पे ये चल रहा है वहां से तो आया हुआ है, मतलब पहले ये इसने अचीव कर लिया है, तो उसको कहेंगे I T M, in the money. और अभी ये जहां पे जाएगा, अभी आया नहीं है, आगे जाएगा, उसको कहते हैं आउट ऑफ the money, ठीक है, O T M, O T M, ठीक है। मतलब कि जहां पे चल रहा है उसको कहते हैं ATM, जहां से आया है वो उसको कहेंगे ITM, और जहां पे जाएगा उसको कहते हैं O T M, out of the money. मतलब अभी ये मनी से आउट है, अभी यहाँ पे गया नहीं है, अभी मार्केट सिर्फ यहाँ चल रहा है, अभी यहाँ पे जाना बाकी है। तो ये किसके लिए हुई? ये हुई बात Call के लिए। वैसे ही अगर मैं पुट की बात करूं तो पुट के अंदर क्या होता है, मार्केट छियालीस चार सौ से छियालीस तीन सौ पे गिरा, फिर छियालीस तीन सौ से छियालीस दो सौ पे गिरा, फिर छियालीस दो सौ से अब आगे छियालीस सौ पे गिरेगा, फिर छियालीस हजार पे गिरेगा। तो ये जो अभी जहां मार्केट चल रहा है उसको कहते हैं ATM, पुट का ATM, ठीक है। ATM मतलब कि अभी यहाँ पे मार्केट चल रहा है। अब ये कहां से आया है, तो देखो पुट में क्या होता है, मार्केट गिरता है, पुट में मार्केट गिरता है, तो छियालीस चार सौ से छियालीस तीन सौ पे गिरा, फिर छियालीस तीन सौ छियालीस दो सौ पे आ गया, मतलब कि ये इसका ITM हो गया, इन the money. Market जहां से आया है वो इन the money है, जहां है वो ATM है, और जहां जाएगा वो उसका OTM रहेगा, ठीक है। तो इसका OTM क्या होगा, इसका OTM ये होगा, ठीक है, OTM. समझ, देखो जो नए बंदे हैं उनको थोड़ा समझने में तकलीफ रहेगी, ठीक है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि बिल्कुल देसी भाषा में समझाना की कोशिश करूंगा, ठीक है। देखो ये क्या है, Call के लिए जहां पे Call Call में कैसे होता है, मार्केट बढ़ता है छियालीस हजार से छियालीस हजार एक सौ, छियालीस हजार दो सौ, छियालीस हजार तीन सौ। तो अभी जहां चल रहा है वो तो ATM है, वो पुट का भी ATM वही है। और जहां से मार्केट Call में आ गया है, मतलब बढ़ के आ गया है, वो इसका ITM है, और जहां पे आगे Call में जाएगा वो इसका OTM है। और पुट में क्या होगा, मार्केट गिरता है, ठीक है, तो जहां से मार्केट गिरता गिरता आ रहा है वो ITM है, जहां पे अभी चल रहा है वो ATM है, और जहां पे ये आगे गिरेगा, डाउन होगा, मतलब छियालीस दो सौ से छियालीस सौ जाएगा, छियालीस सौ से छियालीस हजार जाएगा, मतलब गिरेगा। तो वो अभी गिरा नहीं है, अभी गिरने वाला है, उसको बोलते हैं otm. तो उम्मीद करता हूं आपको ये ITM, ATM और otm अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये बहुत ज्यादा मैटर करता है जब आप ट्रेड करोगे। इसको आप बिल्कुल ऐसे मतलब रफली मत लेना, इसको सीरियसली लेना, क्योंकि जब आप ट्रेड लोगे ना तो देखो कैसे मैं आपको बताता हूँ। अभी आप मैं एक मैं आपको लाइव मार्केट में दिखाता हूँ। देखो जैसे अभी मार्केट कहाँ चल रहा है, अब ये लाइव मार्केट चल रहा है, ठीक है। अब मान लो छियालीस दो सौ पे ये मार्केट चल रहा है, तो यहाँ पे पहले ये छियालीस हजार पे था, फिर छियालीस सौ पे आया, फिर छियालीस दो सौ पे आया। तो अभी जब मार्केट चल रहा है ना, तो उसका atm कौन सा रहेगा, या तो ये या ये, ठीक है, क्योंकि अभी मार्केट दो सौ के आसपास चल रहा है, तो इसका atm या तो ये होगा या ये होगा, अगर आप Call बाई करोगे तो। और अगर पुट बाई करोगे तो क्या होगा, आप छियालीस हजार का या तो ये होगा या फिर ये होगा, ठीक है। अब ITM कौन सा होगा, Call साइड में ITM कौन सा होगा कि ये ये पैंतालीस नौ सौ से छियालीस आया, छियालीस से छियालीस सौ आया, छियालीस से छियालीस दो सौ आया, तो इसका ITM ये है इन the money, ठीक है, क्योंकि ये अभी यहाँ चल रहा है मार्केट और यहाँ से आया है, तो इसका इन the money ये है और एट the money ये है, और अब आगे मार्केट इधर जाएगा, ठीक है, तो ये सारे otm है, otm, ठीक है। तो अब देखो, और जब पुट में क्या होगा कि मार्केट छियालीस चार सौ से छियालीस तीन सौ आता है, छियालीस तीन सौ से छियालीस दो सौ आया है, अब आगे ऐसे गिरेगा, तो जहां से ये आया है मतलब कि ये ये सारे इसके ITM है इन the money के, और जहां ये चल रहा है वो है atm. atm मतलब ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, और आगे ये जहां जाएगा मतलब कि यहाँ, ये यहाँ पे जाएगा, छियालीस सौ पे जाएगा, छियालीस हजार पे जाएगा, पैंतालीस नौ सौ पे गिरेगा, तो ये इसका otm हो गया, ठीक है। तो ये होता है ITM, ATM और otm. अब आपको ये कहाँ काम आएगा, ये काम ऐसे आएगा कि जब आप ट्रेड लोगे तो ट्रेड लेने के टाइम पे आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। ये अगले वीडियो में आपको थोड़ा डीपली बताऊंगा, अभी मैं थोड़ा सा एक शॉर्ट में बताता हूं कि अगर आप छियालीस दो सौ का ऑप्शन लोगे जिसकी प्राइस अभी पाँच सौ चार चल रही है, ठीक है, तो ये ऑप्शन में आपको इतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा जितना आपको पैंतालीस हजार नौ सौ या फिर छियालीस हजार वाले ऑप्शन में मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम की रेट बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी है, यानी कि यहाँ पे प्रीमियम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो जिसका प्रीमियम ज़्यादा बढ़ता है ना, उसका आ, उसकी जो प्राइस है उसके बढ़ने की चांसेस भी ज़्यादा रहती है। और और अगर आपने ये लिया, मान लो आप Call बाई कर रहे हो और आपने अभी मार्केट चल रहा है छियालीस दो सौ पचास पे और आप छियालीस पाँच सौ का बाई कर रहे हो क्योंकि ये सस्ता मिल रहा है, तो यहाँ पे उसकी प्राइस भी कम बढ़ेगी। तो जितना इन the money का ऑप्शन लेना है उतना अगर लिया जाता है उतना ही अपने अपने को फायदा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये ITM, otm और atm मैंने आपको बताया, और मैंने आपको Call और इसका पुट का भी बताया। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ओ आई बताऊंगा, ओ आई के बारे में, फिर मैं आपको प्राइस एक्शन के बारे में बताऊंगा, ठीक है, और फिर मैं आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में बताऊंगा, ठीक है, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है। और ये सारी चीजें अभी मैं आपको थ्योरेटिकल भी बता रहा हूँ, मोबाइल की स्क्रीन स्क्रीन के भी ऊपर मैं आपको बता रहा हूँ। और फिर जब आप ये सारी चीजें जब बेसिक आपका क्लियर हो जाएगा तब मैं आपको लाइव यहाँ पे मार्केट में ट्रेड कैसे लेते हैं, ठीक है, वो ट्रेड लेके भी बताऊंगा और उसमें फिर प्रॉफिट होता है या लॉस होता है वो सारा मैं आपको करके बताऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है भाई तो लाइक करो या ना ना करो, आपकी मर्जी है, बट अगर किसी जरूरतमंद के पास में इसको शेयर जरूर कर देना, जो कि लाखों की फीस है मार्केट में, इतना अपन को फीस नहीं देना है। वो ये वही चीज़ बताएंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं मैं सीखा हूँ, ठीक है, और मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप आ, अपने फ्रेंड के साथ में इसको शेयर कर देना, शेयर करना मत भूलना, लाइक करो या ना करो आपकी मर्जी है, ठीक है। मैं आपको पूरा जीरो से लेके और एंड तक, एडवांस तक मैं आपको पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाऊंगा, ठीक है, यूट्यूब चैनल पे। तो मिलता हूं अगले वीडियो में, ठीक है। जय राम जी की।